हेलो फ्रेंड, आज हम पढ़ने वाले हैं पॉलिटी सीरीज का एक और video, preamble of the Indian constitution. इसमें हम जो preamble में इंग्रेडिएंट्स हैं, जो कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, जैसे सवरन, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, इनको बेसिक रूप से देखेंगे कि ये हैं क्या चीज़, इनका मीनिंग क्या होता है। A lot to know, a lot to discuss. और मैं हूं आपका दोस्त Shivendra Rajput. तो चलिए शुरू करते हैं। हमने पिछले वीडियो में देखा था preamble होता क्या है और ये कहाँ पे यूज होता है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के लिए कहाँ से लाया गया, हमारे इंडिया में कैसे आया, हमारे इंडिया में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के थ्रू preamble ऐड किया गया था। और अब चलिए देखते हैं जो इसके अंदर preamble में जो इंग्रेडिएंट्स हैं, sovereign, secular, socialist, republic, democratic, जो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ये सारे वर्ड्स, इनका मीनिंग क्या होता है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं सोवरेन से। सोवरेन वर्ड डिराइव्ड हुआ है लैटिन वर्ड स्यूरेनस से, जिसका मीनिंग होता है supreme authority. Okay, it is a state और supreme authority within the defined territorial area. Sovereign basically मैं आपको बता दूं कि इसका मीनिंग ये होता है कि कोई भी कंट्री या स्टेट, यहाँ पे स्टेट को मैं आप क्लियर करना चाहूंगा, जहां जहां पे स्टेट लिखा होगा, स्टेट का यहाँ मीनिंग किसी राज्य या उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश ऐसे राज्य से नहीं है। इसका मतलब है इंडिया स्टेट, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में स्टेट वर्ड किसी देश को या कंट्री को लिया गया है। मतलब जहां जहां पे ये वर्ड स्टेट है, मतलब वो हमारे भारत देश की बात कर रहा है या किसी कंट्री की बात कर रहा है, ये किसी राज्य की बात नहीं कर रहा है। ओके, ठीक। सोवरन हैव टू टाइप्स। पहले उसके टाइप से पहले हम ये समझ लेते हैं कि सोवरन है क्या। जब कोई देश अपने आंतरिक मामलों के साथ साथ अपने जो बाह्य मामले हैं, जैसे देश के बाहर की भी जो नीतियां हैं, जो पॉलिसी है, वो खुद बना लेता है, किसी और के प्रेशर में नहीं होता, किसी से पूछना नहीं होता, तो ये सोवरेन कहलाता है। हमारे देश में, जैसे भारत में एग्जाम्पल लिया जाए तो हम हमारे भारत के अंदर जो पॉलिसी बना सकते हैं, इसके साथ साथ हम भारत के बाहर भी अपने जो टेरिटोरियल बाउंड्री है, जितनी भारत की बाउंड्री है उसके बाहर का भी हम क्या कहते हैं पॉलिसी बना सकते हैं, किसी के दबाव में नहीं। ऐसा नहीं है कि यूएसए या ब्रिटेन के दबाव में कुछ आके हम अपनी कोई पॉलिसी बनाएं या वो हमारे ऊपर कोई है, हमारे ऊपर कोई नहीं है।
हम ही सुप्रीम अथॉरिटी हैं, हम जो बनाना चाहें वही बने, हम सुप्रीम अथॉरिटी हैं। ओके, उसके बाद ये दो टाइप के होते हैं सॉवरेनिटी हैव टू टाइप्स। पहला है इंटरनल सॉवरेनिटी, दूसरा है एक्सटर्नल। तो इंटरनल में क्या होता है कि जो हमारा टेरिटोरियल एरिया होता है, जितना भी हमारी सीमा होती है देश के, उसके अंदर में हम जितना जैसा चाहें, जो नियम चाहें, जो लगा सकते हैं। ये देखिए, इंटरनल स्टेट है सुप्रीम पावर और authority over all the individuals and the association with its territorial boundary. मतलब ये सब के ऊपर लागू होता है, इंडिविजुअल्स के ऊपर भी और जो एसोसिएशंस होते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, सबको वो चीजें फॉलो करना पड़ेंगी। तो ये सुप्रीम होता है। और क्या कहते हैं एक्सटर्नल सॉवरेनिटी, ये क्या कहता है कि external sovereignty means that the state conducts its own affairs without any interference of the other state. देखिए यहाँ पे स्टेट का मीनिंग वही मैं जो आपको बता रहा था, एक कंट्री की बात कर रहे हैं ना, यहाँ कोई राज्य की बात नहीं कर। तो जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसे इंडिया अपना कोई फॉरेन पॉलिसी बनाता है, उसके लिए हम किसी और स्टेट से हमको इस चीज में इंटरफेरेंस नहीं करता है। पाकिस्तान आके ये नहीं बताएगा कि आपको यूएसए से बात करना है या नहीं करना है, इस टाइप की चीजें। तो हम सुप्रीम है, हम जो चाहें अपने देश के लिए फैसला ले सकते हैं, यही सॉवरेनिटी डिक्लेयर करता है। India become sovereign on date 26 जनवरी 1950। इस डेट पे इसलिए क्योंकि इसी दिन हमारा संविधान लागू हुआ और हम सॉवरेन कंट्री के लिस्ट में आने लगे। ओके, देन इंडिया में सॉवरेनिटी देख लेते हैं। India is neither a dependence और nor dominion of any other nation but an independent state. लेकिन क्या कहते हैं, आपको मैं एक क्वेश्चन करना चाहूंगा कि इंडिया सॉवरेन कंट्री है, ओके, तो क्या ये हो सकता है कि वो किसी और देश में की टेरिटरी को मतलब एक्वायर कर ले? क्या ऐसा हो सकता है कि इंडिया का कुछ आ, मतलब पाकिस्तान का कुछ पार्ट एक्वायर कर ले या फिर चाइना का कुछ पार्ट एक्वायर कर ले? हम सॉवरेन कंट्री, हम सुप्रीम है, तो क्या ये कर सकते हैं ऐसा? ठीक, क्या ये being a sovereign state can India acquire a foreign territory? तो इसका आंसर है यस। यदि इंडिया चाहे तो जाके एक्वायर कर सकता है। इंडिया चाहे तो अभी हमला कर दे पाकिस्तान पे, वहां की जमीन को ले सकता है। ओके, जैसे ये सब थे ना, दादर एवं नगर हवेली, गोवा, ये सारी चीजें सब ये फॉरेन टेरिटरी थी जिसमें इंडियन अपना एक्वायर किया। ठीक, देन नेक्स्ट डेमोक्रेटिक, हमने देख लिया सॉवरेन कंट्री, सॉवरेन, देन आता है डेमोक्रेटिक। डेमोक्रेटिक वर्ड कम derived from the Greek words. It is the combination of two words. First demos and second is the kratia. Okay, first demos and second is the kratia. Demos means the people and other kratia means the rule. मतलब का जनता का शासन, सीधा सीधा बात कहा जाए डेमोक्रेटिक मीन्स गणतंत्र या जनता का शासन। Democracy have two types, direct democracy और indirect democracy. Direct democracy basically जहां पे लो पॉपुलेशन होती है, बहुत कम पॉपुलेशन होती है, उन कंट्री में होती है। फॉर एग्जांपल स्विट्जरलैंड, यहाँ क्या कहते हैं करीबन 60 लाख लोग हैं, तो यहाँ ये होता है कि here people participate directly in the policy making. जैसे वहाँ कोई नियम बनाए जा रहे हैं तो डायरेक्ट वोटिंग कर लेंगे लोगों की, जनता के बीच कि आपको फेवर में है कि इन फेवर में, तो उन लोग वोटिंग कर देंगे, यदि वोटिंग फेवर में आया तो वो पास हो जाएगा। तो ये डायरेक्ट डेमोक्रेसी कहलाता है। और इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में यहाँ क्या होता है, here representatives elected by the people and participate in the policy making. जैसे हम डायरेक्ट जाके इंडिया में क्या कहते हैं, अपने नियम नहीं बनाते हैं, ओके, हम इलेक्ट करते हैं, जैसे लोकसभा के मेंबर, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो होते हैं उनकी, उनका चुनाव होता है, वो हमारे जरिए होता है, हम वोटिंग करते हैं। जो भी इंडिया में 18 से ऊपर हैं, 18 ईयर से, वो वोटिंग करते हैं और जो इलेक्शन में जो जीतता है, मेजोरिटी पाता है, वही जाके क्या करते हैं, हमारा रिप्रेजेंटेटिव्स होता है वो, और वही नियम बनाता है। तो ये हम डायरेक्ट नहीं कर रहे हैं, हमारा रिप्रेजेंटेटिव हमारी बात कर रहा है, तो ये क्या होगा, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। तो इंडिया में क्या है, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। लेकिन, लेकिन डेमोक्रेसी समझने के लिए हमको ये देखना पड़ेगा कि उस देश का सबसे जो हेड ऑफ द स्टेट है वो किस टाइप का है, क्योंकि जो nature of head of state है इसी में दो टाइप के डेमोक्रेसी बढ़ जाते हैं, तो हमको नेचर देखना है। तो head of state two type के होते हैं, एक हो जाता है यहाँ पे मोनार्की और दूसरा हो जाता है रिपब्लिक। ठीक, तो मोनार्की में क्या होता है कि बेसिकली जो हेरिडिटी फॉलो होती है, ठीक, in a monarchy head of the state comes into the office through the succession. मतलब कि राजा का बेटा आएगा, वो राजा बनेगा, फिर उसका बेटा आएगा, फिर वो राजा बनेगा, ये सक्सेशन जो चलता रहता है, हेरिडिटी फॉलो होती है यहाँ पे। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे पास इंग्लैंड। इंग्लैंड में अभी भी क्वीन है और उनके सक्सेशन जो उनके लड़के हैं वो आएंगे, तो मोनार्की वहां फॉलो होती है। और रिपब्लिक में चलिए देख लेते हैं। In a republic head that state is always elected directly और indirectly for a fix period. इसका हमारा बेस्ट एग्जांपल इंडिया भी है और इसके साथ साथ बेस्ट एग्जांपल है आपका रशिया। ओके, तो वहां इलेक्टेड हेड प्रेसिडेंट होता है, हमारे यहाँ भी इलेक्टेड हेड प्रेसिडेंट होता है, बट वहां प्रेसिडेंट का रोल ज्यादा होता है, अलग होता है, हमारे यहाँ प्रेसिडेंट का रोल अलग होता है, तो दोनों दोनों जगह अलग होता है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में रिपब्लिक वर्ड भी यूज किया गया है।
डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। तो अब ये रिपब्लिक हो गया, रिपब्लिक का मतलब यही कि हेड ऑफ द स्टेट होगा वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फिक्स पीरियड के लिए इलेक्ट किया जाएगा, जो कि हमारे प्रेसिडेंट होते हैं इंडिया में। ओके, देन जो और दो वर्ड बचे हैं सेकुलर और सोशलिस्ट, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, वरना ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। At last but not the least, Shivendra Rajput signing out.